Hello students, you are most welcome in RCI Education Hub's online classes. तो डियर स्टूडेंट्स, कल अपना एक टॉपिक चल रहा था टेंस का, जिसके अंदर हमने प्रेजेंट सिंपल टेंस कंप्लीट रूप से पढ़ लिया था। प्रेजेंट सिंपल टेंस के चारों टेंस पढ़ लिए थे। उसी बेस के ऊपर अब हम नंबर दो पर पढ़ेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। सेम वही बातें रहेंगी। ये होता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। इस टेंस में भी जिस तरीके से प्रेजेंट सिंपल टेंस में सबसे पहले हमने पहचान याद की थी, पहचान पढ़ी थी, उसी प्रकार से प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में भी हमारे को पहचान पढ़नी होगी। पहचान क्या होती है? रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूं। इन शब्दों में से कोई भी शब्द हिंदी वाक्य के अंत में आता हो, जैसे वह खाना खा रहा है, रहा है आ रहा है, तो कौन से टेंस का वाक्य हो गया? प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का वाक्य। प्रेजेंट सिंपल में भी यही बात पढ़ी थी, इसमें भी यही पढ़ेंगे। आगे जितने भी टेंस चलेंगे उन सब में वही पहचान इसी तरीके से पढ़ते हुए चलेंगे। अब उसके बाद रूल चलेंगे। मैंने आपको बताया कोई भी टेंस को याद करने के लिए तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, उसकी पहचान, उसकी हेल्पिंग वर्ब और उसकी मेन वर्ब। पहचान हमने याद कर ली, अब याद करेंगे इसकी हेल्पिंग वर्ब, वो पढ़ेंगे। हेल्पिंग वर्ब के रूप में किसका यूज किया जाता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, आपको मैं बताता हूं। Is R M, तीन हेल्पिंग वर्ब चलती हैं, is R M. इसमें चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, इंटरगेटिव हो या इंटरगेटिव प्लस नेगेटिव, चारों सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब लगेगी। वो सिर्फ प्रेजेंट सिंपल के पॉजिटिव में ही हेल्पिंग वर्ब नहीं लगती है, और दूसरा होता है पास्ट सिंपल का पॉजिटिव, बाकी के सभी में हेल्पिंग वर्ब चलती है। तो helping verb is are am, तीन हेल्पिंग वर्ब हो गई। डियर स्टूडेंट्स, तीन हेल्पिंग वर्ब तो हमने पढ़ ली, लेकिन अब हमारे को ये नहीं पता कि इन तीनों का एक साथ यूज करें या अलग-अलग। आपको मैं बता दूं कि तीनों का अलग-अलग यूज होगा। अब कहां-कहां यूज होता है, रूल नंबर दो, he she it, he she it तथा सिंगुलर नाउन, जो सिंगुलर होते हैं उन सबके साथ तो किसका यूज किया जाता है, इज का यूज किया जाता है, अर्थात एकवचन कर्ताओं के साथ इज का यूज किया जाएगा। नंबर तीन, we, you, they, तथा प्लूरल नाउन अर्थात बहुवचन कर्ताओं के साथ आर का यूज किया जाता है। कर्ता एक वचन हो तब तो इज का यूज करेंगे, कर्ता बहुवचन हो तब किसका करेंगे, आर का। बच क्या गया, एम। यदि सब्जेक्ट कर्ता आई आता हो, आई का अर्थ होता है मैं, यदि ये सब्जेक्ट हो तो इसके साथ हम किसका यूज कर देंगे, एम का यूज कर देंगे। तीनों हेल्पिंग वर्ब का हो गया अलग अलग यूज। तो ये डियर स्टूडेंट्स आपको तीनों हेल्पिंग वर्ब का यूज करना होगा। अब वाक्य में एक साधारण वाक्य जो पॉजिटिव सेंटेंस या नेगेटिव सेंटेंस होता है उसमें सबसे पहले सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब होती है, हेल्पिंग वर्ब हमारे को इज आर एम मिल गई, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब के बाद होती है मेन वर्ब। अब मेन वर्ब कौन सी चलती है डियर स्टूडेंट्स, ध्यान रखना, कंटिन्यूअस का कोई सा भी आ जाए, चाहे प्रेजेंट हो चाहे पास्ट हो या फ्यूचर हो, सभी कंटिन्यूअस में हेल्पिंग वर्ब को वो सॉरी मेन वर्ब चलती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, अर्थात वर्ब की आईएनजी फॉर्म का यूज किया जाता है। सब्जेक्ट हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गई, मेन वर्ब हो गई, और मेन वर्ब के बाद क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। ये एक पॉजिटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर तैयार हो गया। अब जब पॉजिटिव का हमारे को मिल गया तो नेगेटिव का तैयार करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस में क्या होता है, हम पिछले जो टेंस है उसमें पढ़कर आए थे, यदि वो सॉरी ये पढ़कर आए थे कि भाई हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट का यूज किया जाता है नेगेटिव में। तो डियर स्टूडेंट्स इसमें कोई अलग नहीं चलेगा, इसमें भी वही बात रहेगी। नेगेटिव में क्या रहेगा, हेल्पिंग वर्ब के बाद, हेल्पिंग वर्ब के बाद किसका यूज हो जाएगा, नोट का यूज। पहले हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद क्या लगा देंगे, नोट। पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या लग जाएगा, नोट लगे, नोट के बाद मेन वर्ब। कुछ नहीं करना है, एक नोट जोड़ना है, बाकी का वो का स्ट्रक्चर। नंबर सात पर interrogative. Dear students, interrogative sentence में क्या होता है, कुछ नहीं, जो पिछले में पढ़कर आए सिर्फ उसी बेस के ऊपर। उसमें क्या पढ़ा था, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब, अर्थात पहले हेल्पिंग वर्ब और उसके बाद किसका यूज कर देंगे, सब्जेक्ट का यूज, और अंत में क्या लगा देंगे, क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। यही उसमें पढ़ा था, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब, अर्थात हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद मेन वर्ब, मेन वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट, और अंत में क्या लगा देंगे, क्वेश्चन मार्क। तो ये था इंटरोगेटिव सेंटेंस। नंबर आठ पर इंटरोगेटिव प्लस में नेगेटिव सेंटेंस, इसमें भी सेम वही बातें रहेंगी जो पिछले में पढ़कर आए थे। क्या होगा, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब और सब्जेक्ट के बाद नोट लगा देंगे, और अंत में क्या लगाना होगा, क्वेश्चन मार्क। सेम वही प्रक्रिया। बाकी के इनकी जो जितने भी ये रूल है विस्तृत रूप आपको मैं भेज दूंगा, उसके माध्यम से आप इन सबको समझ लेना। बाकी का वीडियो के माध्यम से आपने मैंने इसके रूल, इसकी पहचान, ये सब कुछ आपको मैंने समझा दिया।